दोस्तों आप एक्सेल यूज़ करते हो, अगर आप एक्सेल यूज़ करते हो तो शायद दोस्तों आपके साथ एक ऐसा इश्यू हो रहा होगा जिसमें कि फॉर एग्जांपल अगर दोस्तों आप कोई एक वैल्यू डालते हो अपने सेल में, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने चार करोड़ का जो है वैल्यू डाला है, अगर दोस्तों मैंने ये वैल्यू डाला है तो आप देख सकते हो जैसे कि ये जो स्टाइल हो गया, ये स्टाइल जो है वैल्यू वो यूएस स्टाइल के हिसाब से हो गया। US style in the sense देखिए फोर जीरो के बाद कॉमा, फिर ट्रिपल जीरो के बाद कॉमा, राइट। लेकिन दोस्तों हमको चाहिए इंडियन फॉर्मेट में। Indian format in the sense कि कैसा होता है कि फोर के बाद कॉमा, फिर दो जीरो के बाद कॉमा, कुछ इस उस वे में होता है, राइट। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यही देखने वाले कि जो यूएस स्टाइल होता है उसको हम इंडियन स्टाइल में कैसे कन्वर्ट करेंगे। अगर आपका एक्सेल जो है वो ओल्ड वर्जन का होगा या तो मे बी कभी कभार क्या होता है उसका कॉम्पेटिबिलिटी स्टिल यूएस के हिसाब से बना हुआ होता है, ठीक है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका Titan Spy आ चुका हूं दोस्तों एक लेटेस्ट और नए वीडियो में, जिसमें दोस्तों मैं आज आपको इस चीज के बारे में बताने जा रहा हूं कि आप इंडियन कन्वर्जन को कैसे कर सकते हो इन एक्सेल, ठीक है, वैल्यूज को। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों मैं आप एक चीज बताना चाहता हूँ, यहाँ पे देखिए तो मैनुअली मैं लिख रहा हूँ इसलिए यहाँ पे ऐसा हो गया। अगर मैं दोस्तों एंटर दबाऊंगा ना, ये देखिए आप देख सकते हो ये दोस्तों ये जो है वो इंडियन स्टाइल फॉर्मेट है। देखिए फोर के बाद कॉमा, फिर डबल जीरो के बाद कॉमा, तो ये हमारा इंडियन स्टाइल में, और आई होप आपको भी सेम ऐसा ही आउटपुट चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, मेरा जो एक्सेल है वो एकदम अपडेटेड है, लेटेस्ट है, और वो इंडिया के हिसाब से कॉम्पेटिबली रीजन वाइज बराबर है, इसलिए यहाँ पे उसने मुझे वैल्यू बराबर दिया, ठीक है। लेकिन दोस्तों ऐसा कभी कभार हो सकता है कि भाई आपको मतलब आ, ऐसा हो सकता है कि आपको जैसे मैंने आपको बताया ना पहले जैसा फॉर्मेट था वो उसी में हो सकता है। तो अपने को क्या करना है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं फिलहाल के लिए जनरल चूज कर लेता हूँ। ऐसा अगर होता है ना, जैसे मैंने कहा कि यूएस स्टाइल जैसा होता है, तो आपको राइट क्लिक करना है, फॉर्मेट सेल पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे कस्टम पे जाना है, ठीक है। कस्टम पे जाने के बाद कोई भी किसी पे भी सेलेक्ट कर दो, जीरो ऐसा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम चेंज कर सकते हैं कि टाइप हम चेंज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे हटाया जीरो, और दोस्तों मेरे पास एक फाइल है, ये देखिए, ये देखिए आप देख सकते हो, मैं इसको जूम कर देता हूँ, ये देखिए थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूँ, ठीक है। अब आई होप आपको दिख रहा होगा, मैं स्टिल और बड़ा कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए, ये दोस्तों आपको नंबर दिख रहा होगा, ये नंबर को ध्यान से नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। ये मैं नंबर है ना दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख दूंगा, लेकिन आप यहाँ से भी चेक कर सकते हो। तो मैं कंट्रोल ए करूंगा, कंट्रोल सी करूंगा, ठीक है। इसको मिनिमाइज कर देते हैं, और यहाँ पे जो टाइप है ना, यहाँ पे देखिए इस पे हम पेस्ट कर देंगे, ठीक है। पेस्ट करके दोस्तों क्या करना है, हम हम जो है इसको यहाँ पे ओके कर देंगे, ठीक है। ये देखिए दोस्तों ओके जैसे मैंने किया, वो जनरल फॉर्मेट से देखिए यहाँ पे देखिए कस्टम में देखिए ऊपर यहाँ पे कस्टम हो चुका है। कस्टम में देखिए दोस्तों इस वे में आपको इंडियन स्टाइल में मिल चुका है, ठीक है। तो अभी कोई घबराने की जरूरत नहीं, कोई रीजन वीजन का वो चेंज करने का जरूरत नहीं है, कर सकते हो, वैसा भी सेटिंग है जो कि मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों टेम्परेरी आप ऐसे भी चीज कर सकते हो, कस्टम जो है एक फॉर्मूला मतलब एक आ, अपना Number formatting है जो कि यहाँ पे है, आप इसमें इसको अप्लाई कर सकते हो, ठीक है।
दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आया, अगर आपको हेल्पफुल लगा, आपको यूजफुल हो गया वीडियो, तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। आ, हमारे एक बार चैनल को ज़रूर देख ले, अगर आपको कंटेंट पसंद आता है इसके कंटेंट को, ये वीडियो को भी ज़रूर शेयर करें जिनको भी एक्सेल यूज़र है, जिनको एक्सेल में आ, काम करते बहुत सारे लोग, ठीक है। और एक बार चैनल के कंटेंट जरूर देख ले, अगर पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ में जो bell icon है उसको भी जरूर प्रेस कर ले, ताकि जो भी मैं latest video डालते रहूँगा उसका आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। So guys thank you for watching this amazing video.